Hello students, this is SANJU THAKUR. Now welcome to Target Focus, one step toward success, best learning platform YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो जो भी स्टूडेंट्स हमारे साथ आज नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं general hindi के मुहावरे, लोकोक्तियाँ, vakyansh ke liye ek shabd और विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द। तो कंटिन्यू करते हैं आज के सेशन को। तो पहले हम डिस्कस करेंगे मुहावरे। पहला मुहावरा है अंचरा पसारना। अंचरा पसारना का मतलब होता है मांगना या फिर याचना करना। अगला है अंधेरी नगरी। अंधेरी नगरी का मतलब होता है जहाँ धांधली और अन्याय होता हो। जहाँ धांधली और अन्याय होता हो उसको क्या बोल देते हैं? अंधेरी नगरी। अगला है अंधेरे मुंह। अंधेरे मुंह का मतलब क्या होता है? प्रातःकाल या फिर तड़के। अगला है अक्ल पर पत्थर पड़ना। अक्ल पर पत्थर पड़ना इसका मतलब होता है बुद्धि भ्रष्ट होना। क्या होता है इसका मतलब? बुद्धि भ्रष्ट होना। अगला है अड़ियल टट्टू। अड़ियल टट्टू का मतलब होता है रुक रुक कर काम करना। क्या होता है अड़ियल टट्टू? रुक रुक कर काम करना। अगला है अपना घर समझना। अपना घर समझना इसका मतलब होता है बिना संकोच के व्यवहार करना। नेक्स्ट है अपना सा मुंह लेकर रह जाना। अपना सा मुंह लेकर रह जाना इसका मतलब होता है शर्मिंदा होना। क्या होता है इसका मतलब? शर्मिंदा होना। अगला है अपने पैरों पर खड़ा होना। अपने पैरों पर खड़ा होना इसका मतलब होता है स्वावलंबी होना। क्या होता है इसका मतलब? स्वावलंबी होना। अगला है अड़चन डालना। अड़चन डालना का इसका मतलब होता है बाधा उपस्थित करना। अगला है अरमान निकालना। अरमान निकालना इसका मतलब होता है इच्छाएं पूरी करना। क्या होता है इसका मतलब? इच्छाएं पूरी करना। अगला है अरण्य चंद्रिका, वेरी इंपॉर्टेंट। अरण्य चंद्रिका इसका मतलब होता है निष्प्रयोजन पदार्थ। क्या होता है? निष्प्रयोजन पदार्थ। अगला है आकाश पाताल एक करना। आकाश पाताल एक करना इसका मतलब होता है अत्यधिक परिश्रम करना। तो आप लोगों को भी आकाश पाताल एक करना है, चाहे जो मर्जी हो, इस बार जो है एग्ज़ाम क्रैक होना ही चाहिए। आकाश पाताल एक करना होता है अत्यधिक परिश्रम करना। नेक्स्ट है आकाश से तारे तोड़ना। आकाश से तारे तोड़ना इसका मतलब होता है कठिन कार्य करना। क्या होता है इसका मतलब? कठिन कार्य करना। नेक्स्ट है आकाश से बातें करना या फिर आकाश छूना, इसका मतलब होता है बहुत ऊंचा होना। क्या होता है इसका मतलब? बहुत ऊंचा होना। तो नेक्स्ट डिस्कस करते हैं लोकोक्तियाँ एवं कहावतें। तो पहली लोकोक्ति है बेकार से बेगार भली। इसका मतलब होता है चुपचाप बैठे रहने की अपेक्षा कुछ काम करना। चुपचाप बैठे रहने की अपेक्षा कुछ काम करना। अगला है बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह। बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह। इसका मतलब होता है बड़ा तो जैसा है छोटा उससे बढ़कर है। एक और लोकोक्ति है बाप नंबरी बेटा दस नंबरी, उसका मतलब यही होता है बड़ा तो जैसा है छोटा उससे बढ़कर है। तो अगली लोकोक्ति है भई गति सांप छछुंदर केरी। भई गति सांप छछुंदर केरी, इसका मतलब होता है दुविधा में पड़ना। अगला है भैंस के आगे बीन बजावे भैंस रही पगुराए। भैंस के आगे बीन बजावे भैंस रही पगुराए, इसका मतलब होता है मूर्ख को गुण सिखाना व्यर्थ है। मूर्ख को गुण सिखाना व्यर्थ है। नेक्स्ट है भागते भूत की लंगोट ही सही। भागते भूत की लंगोट ही सही, इसका मतलब होता है जाते हुए माल में से जो मिल जाए वही बहुत है।
एक और लोकोक्ति होती है, यानी भागते हुए चोर से टोपी ही सही। इसका मतलब ये होता है जाते हुए माल में से जो मिल जाए वही बहुत है। अगला है मियाँ की दौड़ मस्जिद तक, मियाँ की दौड़ मस्जिद तक। इसका मतलब होता है किसी के कार्यक्षेत्र या विचार शक्ति का सीमित होना, किसी के कार्यक्षेत्र या फिर विचार शक्ति का सीमित होना। तो नेक्स्ट लोकोक्ति है मन चंगा तो कटौती में गंगा। इसका मतलब होता है हृदय पवित्र तो सब कुछ ठीक। अगला है मुंह में राम बगल में छुरी। इसका मतलब होता है कपटी, मुंह में राम बगल में छुरी। तो अब डिस्कस करते हैं विलोम शब्द। नास्तिक का विलोम शब्द होता है आस्तिक, नेकी का होता है वदी। तो पीछे हमने डिस्कस किया था नेक उसका था वध और नेकी का होता है वदी। अगला है पक्ष, पक्ष का विलोम शब्द होता है विपक्ष। परुष का होता है कोमल। तो ध्यान दीजिएगा परुष का क्या होता है कोमल। पंडित का होता है मूर्ख, पुण्य का विलोम शब्द होता है पाप और पठित का होता है अपठित। परमार्थ का विलोम शब्द होता है स्वार्थ, परतंत्र का होता है स्वतंत्र, पूर्ववर्ती का विलोम शब्द होता है परवर्ती, पाश्चात्य का विलोम शब्द होता है पौर्वात्य और प्रवृत्ति का होता है निर्वृत्ति, प्रसाद का होता है विषाद, प्रत्यक्ष का होता है परोक्ष। वेरी इंपॉर्टेंट, प्रत्यक्ष का विलोम शब्द होता है परोक्ष। प्राकृतिक का विलोम शब्द होता है कृत्रिम, फल का होता है निष्फल, फूलना का होता है मुरझाना, बैर का होता है प्रीति। वेरी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट है बंधन का होता है मोक्ष या फिर मुक्ति। बंधन का विलोम शब्द क्या क्या होते हैं? मोक्ष या फिर मुक्ति। बद का होता है मुक्त, बर्बर का होता है सभ्य, बलवान का होता है बलहीन। नेक्स्ट है बहिरंग का होता है अंतरंग, बाढ़ का होता है सूखा, बाह्य का विलोम शब्द होता है आभ्यंतर, भय का होता है निर्भय, भूगोल का होता है खगोल। भूत का विलोम शब्द होता है भविष्य, भोगी का होता है योगी, भोग्य का होता है अभोग्य, मसृण का विलोम शब्द होता है रूक्ष। क्या होता है मसृण का? रूक्ष। महात्मा का होता है दुरात्मा। तो नेक्स्ट डिस्कस करते हैं पर्यायवाची शब्द। पहला है तामरस के पर्यायवाची शब्द होते हैं कमल, पंकज, सरसिज, नीरज, पुंडरीक और इंदिवर। क्या क्या होते हैं तामरस के? कमल, पंकज, सरसिज, नीरज, पुंडरीक और इंदिवर। अगला है तीर। तो तीर के पर्यायवाची शब्द होते हैं शर, बाण, सायक, नारच और शिलीमुख। तो नेक्स्ट है तोता। तो तोता के पर्यायवाची शब्द होते हैं शुक्र, कीर, सुआ, सुगा, रक्ततुंड, दालिम प्रिय। अगला है थोड़ा। तो थोड़ा का पर्यायवाची शब्द होते हैं अल्प, न्यून, जरा, कम। नेक्स्ट है थाती। तो थाती के पर्यायवाची शब्द होते हैं जमा पूंजी, धरोहर और अमानत। अगला है दया, और दया के पर्यायवाची शब्द होते हैं अनुकंपा, अनुग्रह, करुणा, कृपा, प्रसाद, संवेदना, सहानुभूति और सांत्वना। अगला है दांत। दांत के पर्यायवाची शब्द होते हैं दंत, दशन, द्विज, रद और रदन। अगला है दास।
दास के पर्यायवाची शब्द होते हैं वेरी इंपॉर्टेंट, दास के कई बार पूछे जाते हैं। तो दास के पर्यायवाची शब्द है नौकर, सेवक, किंकर, अनुचर, चाकर, भृत्य, परिचारक। नेक्स्ट है दिन, तो दिन के पर्यायवाची शब्द है दीवा, दिवस, वासर। नेक्स्ट है दीन, और दीन के पर्यायवाची शब्द होते हैं दरिद्र, रंक, कंगाल, अकिंचन, निर्धन। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं vakyansh ke liye ek shabd. तो पहला वाक्य है खाने योग्य पदार्थ। खाने योग्य पदार्थ को क्या बोल देते हैं? खाद्य। अगला है जिसका कोई हिस्सा टूटकर अलग हो गया हो, जिसका कोई हिस्सा टूटकर अलग हो गया हो उसको बोलते हैं खंडित। नेक्स्ट है वह नायिका जिसका पति रात को किसी अन्य स्त्री के पास रहकर प्रातः उसके पास आता हो उसको क्या बोल देते हैं? खंडिता। नेक्स्ट है ऐसा जो अंदर से खाली हो, ऐसा जो अंदर से खाली हो उसको बोल देते हैं खोखला। नेक्स्ट है किसी के घर की होने वाली तलाशी, किसी के घर की होने वाली तलाशी उसको बोल देते हैं खाना तलाशी। नेक्स्ट है प्राचीन आदर्श के अनुकूल चलने वाला, प्राचीन आदर्श के अनुकूल चलने वाला उसको क्या बोल देते हैं? गतानुगतिका। क्या बोलते हैं उसको? गतानुगतिका। अगला है जो बीत चुका हो, जो बीत चुका हो उसको क्या बोल देते हैं? गत या फिर अतीत। अगला है जो इंद्रियों के ज्ञान से बाहर है, जो इंद्रियों के ज्ञान से बाहर है उसको क्या बोल देते हैं? गोतीत। अगला है गणित शास्त्र के जानकार, गणित शास्त्र के जानकार उसको क्या बोल देते हैं? गणितज्ञ। नेक्स्ट है जो गांव से संबंधित हो, जो गांव से संबंधित हो उसको क्या बोल देते हैं? ग्रामीण। और नेक्स्ट है वह नाटक जिसमें गीत अधिक हो, वह नाटक जिसमें गीत अधिक हो उसको क्या बोल देते हैं? गीत रूपक। नेक्स्ट है पृथ्वी की वह शक्ति जो सभी चीज़ों को अपनी ओर खींचती है उसको क्या बोल देते हैं? गुरुत्वाकर्षण। क्या बोलते हैं इसको? गुरुत्वाकर्षण। अगला है जो कठिनाइयों से पचता है, जो कठिनाइयों से पचता है उसको क्या बोल देते हैं? गरिष्ठ या फिर गुरुपाक। क्या बोलते हैं इसको? गरिष्ठ या फिर गुरुपाक। अगला है जो कानून के विरुद्ध है, जो कानून के विरुद्ध है उसको क्या बोल देते हैं? गैर कानूनी। नेक्स्ट है गंगा का पुत्र, गंगा का पुत्र क्या बोल देते हैं? गंगेय। नेक्स्ट है बहुत गप्पे हाँकने वाला, तो बहुत गप्पे हाँकने वाले को क्या बोल देते हैं? गपोड़िया। नेक्स्ट है जो गिरी या फिर पहाड़ को धारण करता हो, जो पहाड़ को धारण करता हो या फिर जो गिरी को धारण करता हो उसको क्या बोल देते हैं? गिरधारी। नेक्स्ट है गृह या फिर घर बसाकर रहने वाला, गृह या घर बसाकर रहने वाला उसको क्या बोल देते हैं? गृहस्थ। नेक्स्ट है रात और संध्या के बीच का समय, उसको क्या बोल देते हैं? गोधूली। वेरी इंपॉर्टेंट, रात और संध्या के बीच का समय उसको क्या बोल देते हैं? गोधूली। अगला है जो छिपाने योग्य हो, जो छिपाने योग्य हो उसको क्या बोल देते हैं? गोपनीय। अगला है गगन या फिर आकाश को चूमने वाला, उसको बोलते हैं गगनचुंबी। नेक्स्ट है घास छीलने वाला, घास छीलने वाला उसको क्या बोलते हैं? घसियारा। अगला है किसी के इर्द गिर्द घेरा डालने की क्रिया, किसी के इर्द गिर्द घेरा डालने की क्रिया उसको क्या बोलते हैं? घेराबंदी। नेक्स्ट है जिसकी घोषणा की गई हो उसको बोलते हैं घोषित।
अगला है बहुत सी घटनाओं का सिलसिला, बहुत सी घटनाओं का सिलसिला उसको क्या बोल देते हैं? घटनावली या फिर घटनाक्रम। नेक्स्ट है घूस लेने वाला या फिर रिश्वत लेने वाला, उसको क्या बोलते हैं? घूसखोर या फिर रिश्वतखोर। अगला है घुलने योग्य पदार्थ, उसको बोल देते हैं घुलनशील। अगला है घृणा करने योग्य, उसको क्या बोलते हैं? घृणास्पद। अगला है महीने के किसी पक्ष की चौथी तिथि, महीने के किसी पक्ष की चौथी तिथि, उसको क्या बोलते हैं? चतुर्थी। नेक्स्ट है बरसात के चार महीने, उसको बोलते थे चतुर्मास। अगला है चार वेदों को जानने वाला, चार वेदों को जानने वाला उसको क्या बोलते हैं? चतुर्वेदी। नेक्स्ट है जो चक्र धारण करता है, जो चक्र धारण करता है उसको क्या बोलते हैं? चक्रधर या फिर चक्रधारी। अगला है जिसके चूड़ा पर चंद्र रहे उसको क्या बोल देते हैं? चंद्रचूड़। अगला है जो चंद्र धारण करता हो, जो चंद्र धारण करता हो उसको बोलते हैं चंद्रधारी। क्या बोलते हैं उसको? चंद्रधारी। अगला है जिसके शिखर या सिर पर चंद्र हो उसको क्या बोलते हैं? चंद्रशेखर। करने की इच्छा, तो करने की इच्छा को क्या बोल देते हैं? चिकित्सा। क्या बोलते हैं इसको? चिकित्सा। नेक्स्ट है जिसकी चिकित्सा की जा सके उसको क्या बोल देते हैं? चिकित्स्य। नेक्स्ट है चार राहों वाला, चार राहों वाला उसको क्या बोलते हैं? चौराहा। अगला है जिसके हाथ में चक्र हो उसको बोल देते हैं चक्रपाणी। नेक्स्ट है जिसके चार पैर हो उसको क्या बोलते हैं? चतुष्पद। अगला है अधिक दिनों तक जीने वाला, अधिक दिनों तक जीने वाला उसको क्या बोलते हैं? चिरंजीवी। नेक्स्ट है जो चीरकाल तक बना रहे, जो चीरकाल तक बना रहे उसको क्या बोलते हैं? चीरस्थायी। तो आज के सेशन में इतना ही करते हैं। I hope so आप सभी को आज का सेशन पसंद आया होगा। तो अगर आपको आज का सेशन पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए Target Focus यूट्यूब चैनल को और बने रहिए Target Focus की टीम के साथ।